नमस्कार दोस्तों, welcome back to our YouTube channel. दोस्तों बात करेंगे क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट्स की। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले मार्केट से, जो अगर आप देखें अभी भी यहां पर डाउन में नजर आ रहा है। बीटीसी की अगर हम बात करें ऑलमोस्ट 38,996 डॉलर पर पहुंच चुका है, मतलब 39 पर फिर से आ चुका है। कल के दिन की अगर हम बात करें यहाँ पर इसी के अराउंड घूम रहा था 38 39 के अराउंड, और 39 को ब्रेक किया था और नीचे की ओर आ गया था। एक अच्छा खासा डाउनफॉल आप यहाँ पर देख सकते हैं। जो 930 की कैंडल बनी थी उसमें आप देख सकते हैं जो लोवेस्ट प्राइस था वो टच कर लिया था इसने 37,300 डॉलर। वहां से अगर आप देखें उसके बाद बाउंस बैक करता हुआ नजर आ रहा है। अभी अगर आप देखें ऑलमोस्ट फिर से यहां पर 39,000 डॉलर पर आ चुका है। अगर हम सपोर्ट की बात करें यहां पर 38 एक मेजर सपोर्ट है। इसके अलावा अगर हम रेजिस्टेंस की बात करें 39,000 डॉलर यहां पर एक मेजर रेजिस्टेंस है, जो लगातार आप देख रहे हैं कुछ दिनों से इसी के अराउंड यहां पर जो घूमता हुआ नजर आ रहा है। इसका प्राइस ऑलमोस्ट हाई टच किया हुआ है 39,500 डॉलर। इसके अलावा लोवेस्ट चले गया है 37,300 डॉलर। यहां पर अगर हम वॉल्यूम की बात भी करें तो वॉल्यूम थोड़ा कम नजर आ रहा है। सिचुएशन अगर आप मार्केट में देखें तो अभी वैसी ही बनी हुई है, मतलब यहां पर ज्यादा कोई डिफरेंस देखने को नहीं मिल रहा है। कल से अगर ऐसा कोई न्यूज नहीं आया हुआ है पॉजिटिव, जिस वजह से आप देख रहे हैं बीटीसी फिर से यहां पर ऊपर जाता हुआ नजर आ जाए या फिर 40 को क्रॉस कर ले, तो अभी भी अगर आप देखें तो सिचुएशन यहां पर क्रिटिकल है। और उसका एक रीजन यहां पर आप देख सकते हैं मार्केट डाउन में होने का है, वो यूक्रेन और रशिया के बीच में जो कंडीशन बनी हुई है, मतलब दोनों के बीच में अभी जो वार की कंडीशन बनी हुई है वो सॉल्व होते हुए नजर नहीं आ रही है। इस वजह से अगर आप देखें तो यहाँ पर ऑयल के प्राइसेस भी बढ़ रहे हैं, गोल्ड के प्राइसेस भी बढ़ रहे हैं और उसके साथ ही क्रिप्टो मार्केट पर भी यहाँ काफी ज्यादा इंपैक्ट पड़ता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम बात करें दूसरे कॉइन्स की तो आप देख सकते हैं उनमें भी इतनी ज्यादा मूवमेंट अभी देखने को नहीं मिल रही है। लास्ट 24 आवर्स में बीएनबी 3.58% बढ़ा हुआ है। अगर हम बात करें shiba की 0.000023 डॉलर पर आ चुका है। अगर हम सपोर्ट की बात करें, नेक्स्ट सपोर्ट यहां पर कौन सा है, वो 21 डॉलर जो इसका एक मेजर सपोर्ट था, यहां तक भी आ सकता है। जिस प्रकार से मार्केट में अभी कंडीशन बनी हुई है 0.99% 24 आवर्स में डाउन में। अगर बात करें लास्ट वन वीक की, आप देख सकते हैं सभी कॉइन्स यहां पर ऑलमोस्ट आपको 10 से 15% डाउन में देखने को मिलेंगे। अब आते हैं क्रिप्टो मार्केट से जुड़ी कुछ बड़ी अपडेट्स की ओर। तो सबसे पहली अपडेट यूक्रेन और रशिया से जुड़ी हुई है, जहां पर कल के दिन में जो यूक्रेन और रशिया के नेगोशिएटर्स थे उनके बीच में यहां पर तीसरे राउंड की बातचीत हुई है। और अगर आप देखें तो यहां पर लिटिल प्रोग्रेस के साथ ये बातें खत्म हो गई, मतलब ज्यादा कुछ रिजल्ट यहां पर देखने को नहीं मिला। और अभी भी अगर आप देखें तो यहां पर जो कंडीशन है वो वैसी ही बनी हुई है जैसी पहले बनी हुई थी इस मीटिंग के बाद भी। और अगर आप देखें यहां पर जो यूक्रेन की मिलिट्री है वो कल के दिन में थोड़ी शांत नजर आई, लेकिन अगर हम रशिया की बात करें तो उनके द्वारा कंटिन्यूसली जो सिटीज है और जो रेसिडेंशियल एरियाज है उन पे जो गोलाबारी है वो कंटिन्यू होती रही। और अभी भी अगर आप देखें तो यहां पर कोई रिजल्ट निकलता हुआ नजर नहीं आ रहा है। तो मार्केट अगर आप देखें तो अभी भी यहां पर अगर आप सोच रहे हैं कि फिर से ऊपर जाता हुआ नजर आए तो वैसी कंडीशन अभी यहां पर नजर नहीं आ रही है। अगर हम रशिया और यूक्रेन की बात करें, इनके बीच में कोई भी ऐसा मीडिएटर नहीं आ पा रहा है जो इनका सॉल्यूशन यहाँ पर कर पाए और इस वॉर को यहाँ पर एंड कर पाए, क्योंकि उसका एक रीजन है, रशिया अपनी कंडीशंस पर अड़ा हुआ है और यहाँ पर अगर आप यूक्रेन को देखें तो उन्होंने भी कुछ शर्तें रखी हुई है और दोनों एक दूसरे की शर्तें नहीं मान रहे, जिस वजह से यहाँ पर जो वॉर है उसका एंड होना अभी थोड़ा सा मुश्किल नजर आ रहा है। रशिया ने ये क्लियरली कहा है कि अगर यूक्रेन हमारी शर्तें मानता है तो हम यहाँ पर इस वॉर को अभी एंड कर देंगे। अब बात करते हैं दोस्तों अगली अपडेट की जो बाइनेंस से जुड़ी हुई है। Binance to focus on crypto payments with new subsidiary Bifinity, जहां पर बाइनेंस के द्वारा अपना खुद का क्रिप्टो पेमेंट प्रोवाइडर लॉन्च किया गया। उन्होंने यहां पर कल के दिन में, मंडे के दिन में अनाउंसमेंट की हुई है कि बाइफिनिटी को ये लॉन्च कर रहे हैं जो बाइनेंस का official fiat to crypto payment company होगा और यहां पर ये क्रिप्टो सर्विस प्रोवाइड करेगा with the traditional financial system. यहां पर आप देख सकते हैं काफी बड़ी अपडेट है। अगर हम बाइफिनिटी की बात करें तो ये लगभग यहां पर 50 प्लस क्रिप्टो करेंसीज को सपोर्ट करने वाला है, जिसमें आपको मेजर कॉइन्स देखने को मिलेंगे जैसे कि बीटीसी, ईटीएच और कुछ और पॉपुलर पेमेंट प्लेटफॉर्म्स है जैसे कि वीजा, मास्टर कार्ड और कुछ और कंपनीज जिनको भी यहां पर ये सपोर्ट करने वाला है। तो बाइनेंस की तरफ से एक काफी बड़ी अनाउंसमेंट कल के दिन में यहां पर हुई है। अब आते हैं अगली बड़ी अपडेट की ओर। Binance Coinbase explain why crypto currency won't help Russia evade sanction, जहां पर बाइनेंस और कॉइनबेस के सीईओ के द्वारा यह एक्सप्लेन किया गया है कि क्यों क्रिप्टो करेंसी रशिया की हेल्प नहीं कर सकता अगर उसके ऊपर यहां पर सेक्शंस अप्लाई भी किए जाएंगे। मतलब आपने देखा होगा यहां पर काफी सारे सेक्शंस अप्लाई किए जा रहे हैं रशिया के ऊपर और इस वजह से यह भी कहा जा रहा है कि रशिया अब यहां पर क्रिप्टो की ओर मुड़ सकता है, मतलब क्रिप्टो करेंसी को एज अ पेमेंट यूज कर सकता है ताकि यहां पर वो सेक्शन से बच सके जहां पर प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं उनसे बच सके। तो यहां पर इन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है बाइनेंस के जो सीईओ है उसके साथ ही कॉइनबेस के कि यहां पर ऐसा होना इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि उसके काफी सारे रीजन है। उसमें एक सबसे बड़ा रीजन ये है कि यहां पर जो क्रिप्टो है वो अब ट्रेसेबल हो चुका है, मतलब गवर्नमेंट जो है around the world are already very adopted tracking it, जहां पर सरकारें जो है वो काफी ज्यादा अभी वर्क करते हुए नजर आ रही है क्रिप्टो करेंसीज पर। आप देख रहे हैं रूल्स और रेगुलेशन बनाने के लिए यहाँ पर कोशिशें की जा रही है। यूएस की अगर हम बात करें, अगर हम बात करें रशिया की, इंडिया की, काफी जगह आप देख रहे होंगे क्रिप्टो करेंसी जो है वो अब थोड़ी ट्रेसेबल हो गई है, मतलब गवर्नमेंट यहाँ पर उसके बारे में थोड़ा समझने लग गया है। इस वजह से अगर आप देखें तो यहाँ पर रशिया क्रिप्टो करेंसी का यूज नहीं कर सकता अगर उसे यहाँ पर सेक्शंस को अवॉइड करना है, मतलब नॉर्मली यूज कर सकता है, लेकिन अगर ये सोच रहे हैं कि प्रतिबंध से बचने के लिए यहाँ पर क्रिप्टो को एज अ पेमेंट यूज किया जाए तो वो होना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा होता है दोस्तों तो यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी के लिए खतरा साबित हो सकता है, क्योंकि काफी सारी कंट्रीज ये नहीं चाहेगी कि प्रतिबंध लगाने के बाद कोई इसका यूज करे, एक तरीके से इसका एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। इसी वजह से ये काफी ज्यादा चर्चा चल रही है कि क्या सेक्शंस अप्लाई होने के बाद रशिया यहाँ पर क्रिप्टो की तरफ मुड़ता हुआ नजर आ सकता है। अब आते हैं अगली अपडेट की ओर। Singapore to impose restrictions on Russian financial and crypto transaction, जहां पर सिंगापुर की तरफ से एक बड़ी अपडेट आ रही है और यहां पर सिंगापुर फर्स्ट कंट्री बन रहा है एशिया की जिसके द्वारा रशिया पर यहां काफी सारे रेस्ट्रिक्शंस जो है वो अप्लाई किए जाने वाले हैं। मतलब इन्होंने यहां पर अनाउंस कर दिया है कि ये यहां पर इंट्रोड्यूस करने वाले हैं कुछ रेस्ट्रिक्शंस जो रशियन फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन पर होंगे, उसके साथ ही जो क्रिप्टो ऑपरेशंस है उस पर भी होने वाले हैं, क्योंकि यहाँ पर जो सेक्शंस अप्लाई किए जा रहे हैं अलग अलग कंट्रीज के द्वारा, उसमें अब सिंगापुर भी आने वाला है। मतलब एशिया की अगर हम बात करें तो एशिया की कंट्रीज के द्वारा इतने ज़्यादा सेक्शंस अभी अप्लाई नहीं किए जा रहे थे रशिया के ऊपर, लेकिन सिंगापुर यहाँ पर पहली कंट्री है जो इंपोज करने वाला है रेस्ट्रिक्शंस फाइनेंशियल और क्रिप्टो ट्रांजेक्शन्स जो होंगे उन पर भी। तो दोस्तों ये थी आज की न्यूज़ अपडेट। आई होप आपको वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल से जुड़ जाएं, साथ ही टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर ले, वहां पर भी आपको क्रिप्टो से जुड़ी हर एक अपडेट सबसे पहले प्राप्त होगी। अब हम आपको मिलते हैं किसी और नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you.